नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Bharat Yojna पे। आज हम बात करने वाले हैं drda recruitment 2023 के बारे में। तो आप यहाँ कब से कब तक अप्लाई कर पाइएगा, टोटल vacancy यहाँ कितना रखा गया है, qualification क्या क्या मांगा गया है, वो सब हम एक एक करके आपको यहाँ पे बताएंगे। यह है इसका NOTIFICATION. जिला ग्रामीण विकास अभिकरण deoghar, महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम mgnrega अंतर्गत संविधान आधारित रिक्त पदों पर नियुक्त हेतु विज्ञापन संख्या नंबर आपको यहाँ पे बता दिया गया है। यहाँ पे आपको पद नाम बताया गया है, टोटल vacancy बताया गया है और कैटेगरी वाइज में यहाँ पे बांट दिया गया है। जैसे कि प्रखंड कार्यक्रम पदाधिकारी के लिए अगर आप अप्लाई करते हैं तो टोटल जो यहाँ vacancy रखा गया है 9 है और इसको कैटेगरी वाइज में यहाँ बांट दिया गया है। अनारक्षित के लिए 3, तकनीकी सहायक अभियंता के समक्ष के लिए आपका टोटल जो vacancy है 7 रखा गया है। तकनीकी सहायक कन्या अभियंता के समक्ष के लिए 26 vacancy है। लेखा सहायक के लिए यहाँ पे 3 है। कंप्यूटर सहायक के लिए टोटल जो है यहाँ 7 रखा गया है। फिर आपका यहाँ शैक्षणिक योग्यता पूछा गया है, कम से कम जो है आपको यहाँ पे सरकारी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से या फिर संस्था से किसी भी संकाय एवं विषय में स्नातक किया हुआ होना चाहिए, मतलब ग्रेजुएशन किया हुआ होना चाहिए और 55% मार्क्स के साथ आपको पास हुआ होना चाहिए। आयु सीमा फिर जो यहाँ बताया गया है, अगर आप अनारक्षित वर्ग पुरुष के हैं तो आपको यहाँ जो टोटल बताया गया है 35 वर्ष रखा गया है, मैक्सिमम है ज़्यादा से ज़्यादा, और कम से कम 18 साल होना चाहिए। आर्थिक रूप से जो कमज़ोर वर्ग के हैं पुरुष, उनके लिए भी 35 रखा गया है। पिछड़ा अत्यंत वर्ग के पुरुष जो हैं उनके लिए 37 है। महिला अनारक्षित पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग, आर्थिक रूप से कमज़ोर हैं, उन लोगों के लिए 38 है। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, महिला पुरुष दोनों के लिए ज़्यादा से ज़्यादा 40 रखा गया है। और बगल में आपको दिव्यांगजनों के लिए यहाँ पे बताया गया है। आपको पेमेंट कितना मिलेगा पद के हिसाब से यहाँ पे बताया गया है। प्रखंड कार्यक्रम पदाधिकारी के लिए आपको 23,700 रुपया मिलेगा। तकनीकी सहायक सहायक अभियंता के समक्ष के लिए आपका 22,500। फिर यहाँ पे तकनीकी सहायक कन्या अभियंता के समक्ष के लिए आपको 19,500 रुपया। लेखा सहायक के लिए 14,800, कंप्यूटर सहायक के लिए आपको 14,800 मिलेगा। फिर आपको यहाँ पे डेट बताया गया है, आवेदक के द्वारा दिनांक 9 सितंबर से ये फॉर्म स्टार्ट हो चुका है और last date जो है 25 सितंबर तक रहेगा। तो अगर आप एप्लीकेबल रहेंगे तो जल्द से जल्द यहाँ जाके ज़रूर अप्लाई कीजिएगा।